So welcome back to part two of improve your calculations in five minutes. Trick अपना सिर्फ 5 minutes का होता है, लेकिन एक्सप्लेनेशन करने के लिए मुझे एडिशनल थोड़ा टाइम लगा था लास्ट वीडियो के लिए। ये भी थोड़ा ऐसा ही होगा, ट्रिक अपना 5 minutes का ही है, लेकिन जो रियल लाइफ उसके एप्लीकेशंस बताने के लिए मुझे थोड़ा ज़्यादा टाइम लगता है, ठीक है। तो आज के लेक्चर में हम देखेंगे Trigonometry के कौन से कौन से इंपॉर्टेंट पॉइंट्स होते हैं, क्या क्या ट्रिक्स एंड टिप्स है जिसके वजह से आपका जो कैलकुलेशन है वो इंप्रूव होगा और बहुत ही कम टाइम में विदाउट गेटिंग कंफ्यूज आप इजीली फाइनल आंसर तक पहुंच सकते हो। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो नए स्टूडेंट के लिए शायद थोड़ा डिफिकल्ट लगता होगा, पुराने स्टूडेंट्स के लिए अभी तक उन्होंने खुद से ट्रिक डेवलप की होगी, या फिर अगर आपको नहीं पता है तो ज़रूर से वीडियो आखिर तक देखना, बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है स्पेशली इलेक्ट्रिकल के स्टूडेंट्स के लिए, क्योंकि भी हम लोगों को पावर फैक्टर वगैरह फाइंड आउट करने के लिए साइन कोसाइन हम लोग बहुत बार यूज़ करते हैं, मशीन्स में भी और नेटवर्क्स में भी बहुत जगह पे हम लोग यूज़ करते हैं, तो इसका आपको बहुत बड़ा बेनिफिशियल होगा। और बाकी के जो ब्रांचेस है वो भी एक बार ज़रूर से देखना जहाँ पे आपको Trigonometry है वो यूज़ होता है। ओके, तो साइनोसॉइडल वेवफॉर्म में थीटा और उसका वैल्यूज़ है वो हम लोग बचपन से नाइन्थ और टेंथ में भी हम लोगों को जो Trigonometry टॉपिक था डायरेक्टली हम लोग बाय हार्ट करते थे। ओके, तो बाय हार्ट करने से अच्छा आप वेवफॉर्म के हेल्प से समझ लो, ताकि एक फिक्स वैल्यू के अलावा अगर आपको कोई भी एक पर्टिकुलर एंगल भी पूछा तो भी आप इजीली वो समझ सकते हो। बहुत सारे स्टूडेंट है वो बाय हार्ट करते हैं, तो इसके वजह से मैंने ये विजुअलाइजेशन वाला ट्रिक है वो आपको बता रहा हूँ। यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे सबसे पहले हम लोग फोर टू फाइव जो इंपॉर्टेंट है वही हम लोग देखेंगे। सबसे पहला थीटा जीरो डिग्री पे देखेंगे, उसके बाद थर्टी डिग्रीज पे, उसके बाद है फोर्टी फाइव डिग्रीज पे, उसके बाद सिक्सटी डिग्रीज एंड नाइन्टी डिग्रीज। तो यही हम लोग सबसे ज़्यादातर है वो यूज़ करते हैं, और जो बाकी के है वो आप वेवफॉर्म के हेल्प से वो इजीली समझ सकते हो। ओके, तो साइनोसॉइडल का वेवफॉर्म है जीरो डिग्री पे, स्टार्टिंग कहाँ से होगा, जीरो डिग्री पे। ओके, एक्स एक्सिस पे यहाँ पे होता है हमारा थीटा और वाई एक्सिस पे जिसका कोई भी है वो मैग्नीट्यूड, या फिर जिसे हम लोग कहेंगे वैल्यू। ओके, यहाँ पे होता है मैग्नीट्यूड। जीरो डिग्री पे हम लोग यहाँ पे देख सकते हैं इसका वैल्यू कितना है, जीरो। तो ऑब्वियसली साइन जीरो होता है जीरो। साइन थर्टी डिग्री, जैसे हम लोग आगे बढ़ेंगे तो साइन जो थर्टी डिग्री होता है वो होता है पॉइंट फाइव। ये फिक्स वैल्यूज़ है, ये आपको बाय हार्ट होने ही चाहिए। ये होता है पॉइंट फाइव। फोर्टी फाइव डिग्रीज है, यानी कि थर्टी डिग्री के हम लोग फिफ्टी डिग्री आगे बढ़ेंगे तो पॉइंट फाइव से भी वैल्यू है वो बढ़ते जाएगा। हम लोग देखेंगे जैसे थीटा का वैल्यू है वो बढ़ते जाएगा, वैसे ही जो मैग्नीट्यूड का वैल्यू है वो बढ़ते जाएगा। हम लोग नाइन्टी डिग्री यानी कि अप अप टू इसका जो पीक वैल्यू है वहाँ तक देखेंगे तो ये कंटिन्यूसली हमें इंक्रीज होते हुए दिखेगा। फोर्टी फाइव डिग्री पे हम लोग को वैल्यू कितना मिलता है साइन का, साइन फोर्टी फाइव डिग्री होता है रूट टू। डेसिमल में हम लोग इसको कन्वर्ट करेंगे तो हम लोगों को मिलता है zero point seven zero seven. ये इलेक्ट्रिकल में बहुत बार हम लोग यूज़ करते हैं, जो पावर फैक्टर वगैरह देते हैं वहाँ पे पॉइंट सेवन जीरो सेवन या फिर जो R one by root two वाला जो वैल्यू फाइंड आउट करते हैं आर एम एस वाला, वहाँ पे भी हम लोग वन बाई रूट टू यानी कि पॉइंट सेवन जीरो सेवन है वो बहुत बार है वो यूज़ करते हैं। तो आपको पता होना चाहिए कि फोर्टी फाइव डिग्रीज के लिए आपको वैल्यू मिलता है पॉइंट सेवन जीरो सेवन। फ्रैक्शन के साथ साथ इसका जो डेसिमल में वैल्यू है वो भी आपको पता होना चाहिए। उसके बाद है सिक्सटी डिग्री पे हम लोग और एंगल बढ़ाएंगे तो सिक्सटी डिग्री पे हम लोगों को मिलता है जीरो पॉइंट एट सिक्स सिक्स, या फिर जिसे हम लोग कहेंगे root three by two. Okay, यहाँ पे भी मैं लिख देता हूँ, ये होगा root three by two. Fraction में भी एक बार लिख देता हूँ, ये होगा वन बाई टू।
और ये होगा one divided by root two, और 90 डिग्री पे यानी कि पीक वैल्यू पे इसका हम लोगों को वैल्यू मिलता है वन। ओके, तो ये हो गया साइनोसॉइडल का। ये वैल्यूज है, यही हम लोगों को कोसाइनोसॉइडल में मिलते हैं zero point five, point seven zero seven, point eight six six and one. देखते हैं कोसाइनोसॉइडल का कैसे आएगा। साइनोसॉइडल के हेल्प से बता दो, ये देखो इसका अगर हम लोग 90 डिग्री के आगे वाला पोर्शन कंसिडर करेंगे ना तो ये हम लोगों का कोसाइनोसॉइडल वेवफॉर्म मिलेगा, क्योंकि वो 90 डिग्री शिफ्टेड होता है, करेक्ट। तो इसके आगे वाला जो वेवफॉर्म है वो कोसाइन का मिलता है। अगर हम लोग 90 के आगे भी अगर आपको वैल्यू चाहिए, सपोज साइनोसॉइडल में ही हम लोग आगे वैल्यू चाहिए तो इससे 120 डिग्री यानी कि 90 के बाद 30 डिग्री अगर हम लोगों को चाहिए तो ये कहाँ पे मिलेगा, यहाँ पे मिलेगा 120 डिग्री का। इसका वैल्यू भी आपको पता होना चाहिए। इसके बाद 60 डिग्री हम लोग अगर आगे बढ़ेंगे तो यहाँ पे 150 डिग्री का वैल्यू हम लोगों को कितना मिल सकता है। या फिर आप एक काम कर सकते हो, कोसाइनोसॉइडल का वैल्यू देखो और उसके हेल्प से आप इसको फाइंड आउट करो, ठीक है। तो थीटा का वैल्यू अगर वही लिखूंगा मैं, zero, thirty, forty five degrees, sixty degrees and ninety degrees. Okay, तो यहाँ पे वही वैल्यू रहेगा। जीरो पे इसका वैल्यू है वन, अभी अपोजिट डायरेक्शन में यानी कि उसका वैल्यू है वो कम होते जाएगा। जीरो के बाद क्या आएगा, वन के बाद क्या आएगा, पॉइंट एट सिक्स सिक्स, यानी कि जीरो के बाद थर्टी डिग्रीज पे कॉस थर्टी का वैल्यू आएगा point eight six six, cos forty five का वैल्यू हम लोगों को मिलता है zero point seven zero seven which is one by root two. Cos sixty degree यानी कि धीरे धीरे कम होते जाएगा वैल्यू, करेक्ट। तो इसके बाद मिलेगा हम लोगों को पॉइंट फाइव एंड कॉस नाइन्टी का वैल्यू मिलता है हम लोगों को जीरो, करेक्ट। तो यही वैल्यू आप यहाँ पे देख सकते हो साइन में, यानी कि नाइन्टी के बाद थर्टी, करेक्ट, साइन नाइन्टी के बाद थर्टी मतलब साइन वन ट्वेंटी पे हम लोगों को मिलता है point eight six six, sine ninety के बाद फोर्टी फाइव यानी कि one thirty five, sine one thirty five पे मिलता है zero point seven zero seven, sine one fifty यानी कि नाइन्टी के बाद सिक्सटी डिग्री, करेक्ट। यहाँ पे साइन नाइन्टी का पीक पे मिलता था, करेक्ट, उसके बाद सिक्सटी डिग्री यानी कि अगर साइन में ninety plus sixty sine one fifty degree मिलता है zero point five and sine one eighty degree, obviously ninety plus ninety which is equal to zero degree. तो ऐसे ही हम लोग निगेटिव के निगेटिव के साइड पे भी वर्क कर सकते हैं। नाइन्टी के बाद थर्टी डिग्रीज इंक्रीज किया या फिर सिक्सटी डिग्रीज इंक्रीज किया तो हम लोगों को क्या वैल्यू मिलते जाएगा, तो इसी अकॉर्डिंग फैशन में हम लोगों को मिलते जाएगा। अभी क्या होगा, जीरो से लेके अभी ये ऊपर की तरफ जाएगा, करेक्ट, क्योंकि जीरो के बाद पॉइंट फाइव आएगा, फिर पॉइंट सेवन जीरो सेवन, फिर point eight six six and one, लेकिन ये निगेटिव वैल्यूज आपको मिलेंगे, ठीक है। तो साइन और कोसाइनोसॉइडल है, दोनों आप वेवफॉर्म के हेल्प से इजीली समझ सकते हो, कौन सा भी वैल्यू आपको दिया तो भी आप इजीली फाइंड आउट कर सकते हो। अभी हम लोग देखते हैं कि approximating the cosinusoidal angles from the power factor. अगर आपको calculation आपके पास प्रेजेंट नहीं है वो पर्टिकुलर एग्जाम में, या फिर बहुत बार ऐसा होता है कि हम लोग बहुत ही सिंपल सिंपल या फिर फिक्स जो डेटा होता है वही देते हैं, तो हम लोग वो टाइम है वो कैल्सी में डालने से अच्छा है वो हम लोग डायरेक्टली उसको यूटिलाइज करेंगे। ओके, तो ये सबसे पहले मैं कोसाइन का एक टेबल है वो कॉपी कर लेता हूँ ताकि हम लोगों को आसानी हो जाएगी, क्योंकि पावर फैक्टर क्या होता है, बेसिकली पावर फैक्टर होता है कॉस फाइव, करेक्ट। यानी कि कॉस का थीटा का जो एंगल रहता है वही हमारा पावर फैक्टर होता है। तो ये मैं टेबल है वो यहाँ पे कॉपी कर लेता हूँ सबसे पहले, ये आ गया हमारा टेबल, ओके ठीक है। तो सपोज अगर पावर फैक्टर हम लोगों को दिया, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ कॉस थीटा होता है, cos theta, cos cos theta होता है अपना पावर फैक्टर, करेक्ट। तो सपोज आपको अगर पावर फैक्टर दिया, मोस्ट यूजफुल पावर फैक्टर कौन सा होता है, zero point eight, zero point eight power factor बहुत फेमस है। 0.8 का वैल्यू हम लोग अगर देखेंगे, zero point eight power factor, okay, इसको हम लोगों को अभी थीटा का वैल्यू क्या है ये यहाँ से फाइंड आउट करना है। गिवन क्वेश्चन में दिया है पॉइंट एट पावर फैक्टर है। अभी हम लोगों को जो करंट के साथ साथ कभी कभी लगता है थीटा का वैल्यू है, फिर एंगल का जो वैल्यू है वो हम लोगों को लगता है, तो कैसे फाइंड आउट करेंगे। पॉइंट एट तो हम लोगों को यहाँ पे डायरेक्टली नहीं दिखाई देगा, लेकिन हम लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि थर्टी डिग्री पे, कॉस थर्टी डिग्री पे अपना वैल्यू है point eight six six and forty five degree पे है अपना value point seven, point seven zero seven, यानी कि जो पॉइंट एट का वैल्यू है ये इन दोनों के बीच में कहीं पे लाई करेगा, करेक्ट। ये कंफर्मेशन के लिए भी होता है, आप शायद दो या तीन जो एंगल है उसमें कंफ्यूज हो सकते हो, तो लेकिन आप यहाँ पे से देख सकते हो कि point eight six six and point seven zero seven ये दोनों के बीच में ही जो पॉइंट एट है ये कहीं ना कहीं पे लाई करेगा, करेक्ट। तो एक फिक्स वैल्यू है थीटा का, बहुत जगह पे आप देखोगे तो अगर आप इसका वैल्यू फाइंड आउट करोगे, एक फर्स्ट एग्जाम्पल यहाँ पे अगर वैल्यू फाइंड आउट करोगे तो ये होता है thirty six point eight six degree. ये बहुत ही फेमस वैल्यू है पॉइंट एट पावर फैक्टर, बहुत क्वेश्चन में आपको दिखाई देगा, ठीक है। सिमिलरली और एक है 0.6 पावर फैक्टर अगर आपको दिया, 0.6 पावर फैक्टर दिया और उसका वैल्यू आपको पूछा थीटा में कितना आएगा, तो हम लोग अगेन देख सकते हैं यही टेबल के हेल्प से 0.6 अभी किन दोनों के बीच में लाई करेगा, ये दोनों के बीच में लाई करेगा, करेक्ट। 45 डिग्री एंड 60 डिग्री के बीच में, यानी कि 0.707 एंड 0.5 के बीच में अपना वैल्यू मिलता है 0.6। तो थीटा का वैल्यू यहाँ से कितना मिलेगा, थीटा का वैल्यू मिलेगा हम लोगों को 53.13। ये भी अगेन एक वैल्यू है, ये आपको बाय हार्ट करना है, बहुत ही ईजी वैल्यू है 53.13 एंड ये 36.86। इसके अलावा आपको कोई नहीं दिखाई देगा, हार्डली 0.1% चांसेस है कि इन थीटा के अलावा आपको और कोई थीटा दिखाई देगा, ओके। तो ये तो हम लोगों को बाय हार्ट करना ही है। ये जो फाइव दिए है one two three four five and उसके साथ साथ 36.86 एंड 53.13, ओके। तो इसके साथ और एक ट्रिक है, साइन और कोसाइन का और एक रिलेशन होता है। क्या हम लोग देखते हैं साथ साइड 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 में, पावर फैक्टर अगर आपको दिया, सपोज पावर फैक्टर दिया point eight, point eight power factor मतलब अभी हम लोगों ने देखा थीटा का वैल्यू कितना होता है यहाँ पे, थीटा का वैल्यू होगा यहाँ पे 36.86, मतलब कॉस थीटा रहेगा, कॉस थीटा रहेगा उसका वैल्यू रहेगा 0.8, करेक्ट। और फॉर 36.86 डिग्री यानी कि अगर कॉस थीटा या फिर पावर फैक्टर अगर 0.8 रहा तो यहाँ पे साइन थीटा का वैल्यू है वो हम लोगों को मिलेगा 0.6। ये एक फिक्स वैल्यू होता है, करेक्ट। और एक बता देता हूँ, अभी हम लोगों ने देखा था कि पावर फैक्टर का वैल्यू अगर 0.6 लिया, जहाँ पे 36 थीटा का वैल्यू होता है 53.13, करेक्ट। तो यहाँ पे 53.13 थीटा का वैल्यू, अगेन यहाँ पे लिख देता हूँ कॉस थीटा अगर अपना 0.6 रहेगा तो यहाँ पे साइन थीटा का जो वैल्यू है वो आपको मिलेगा 0.8, करेक्ट। ऐसा भी आपको है वो समझ सकते हो। ये दोनों इंटर रिलेटेड है, मतलब 0.8 अगर कॉस थीटा का वैल्यू रहेगा तो साइन थीटा का वैल्यू 0.6 मिलेगा, अगर कॉस थीटा का वैल्यू 0.6 मिला तो साइन थीटा का वैल्यू है वो आपको मिलेगा 0.8। तो अगर आपको थीटा पता है या फिर इन दोनों में से भी अगर कोई पता है तो दूसरा है वो ईजिली आप फाइंड आउट कर सकते हो। तो ये एक अप्रोक्सीमेशन रिलेशन होता है साइन और कॉस के बीच में। तो पावर फैक्टर जगह पे आपको पूछेंगे या फिर एंगल पूछेंगे वहाँ पे आप ये डायरेक्टली यूज़ कर सकते हो। आई होप आपको ये ट्रिक है वो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी, आपको कुछ नया सीखने को मिलेगा मिला है तो अभी से वीडियो लाइक कर देना। और अभी हम लोग बढ़ते हैं आगे जहाँ पे हम लोग डिस्कस करेंगे साइन और को साइनोसॉइडल का कन्वर्जन। साइन और को साइनोसॉइडल है वो 90 डिग्री से एक दूसरे से लैग और लीड कर रहे हैं, करेक्ट, हम हम लोगों को पता है। लेकिन आपको कभी-कभी ऐसा दिखाई देगा कि आपको एक वेवफॉर्म देंगे, वी ऑफ टी देंगे, यहाँ पे आपको cos thirty plus something, cos, cos ninety, cos theta plus thirty, plus sine theta minus ninety, ऐसा कुछ अगर आपको देंगे और इन दोनों के इन पूछेंगे इन दोनों के बीच में एंगल कितना है, या फिर अगर माइनस दिया तो वहाँ पे बहुत प्रॉब्लम होता है। तो वो हम लोग देखते हैं सबसे पहले क्या होता है। साइन और को, को साइनोसॉइडल के बीच में अगर आपको कोई भी एंगल से रिलेटेड प्रॉब्लम है तो क्या है, सबसे पहले ऐसा क्रॉस है वो ड्रॉ कर लो, यहाँ पे लिखो कॉस थीटा, ओके, और यहाँ पे नीचे लिखो साइन थीटा। ये मेरा आ, मैंने ऐसे यूज, यूज़ करता हूँ, अभी तक मैंने प्रैक्टिस किया तो इससे ही हेल्प से किया था, तो मुझे ये वाला जो नोटेशन है वो मुझे अच्छा लगता है, मुझे समझ में आता है ईजिली, ओके। तो कॉस थीटा है वो मैं राइट साइड पे लिखता हूँ और साइन थीटा है वो बॉटम में लिखता हूँ। साइन थीटा के अपोजिट पे आएगा माइनस साइन थीटा और कॉस थीटा के अपोजिट पे आएगा यहाँ पे माइनस कॉस थीटा, ओके। यहाँ पे मैं नीचे लिख देता हूँ माइनस कॉस थीटा, ओके। तो अगर आपको सपोज दो एंगल दिए या फिर दो आपको आ, कोई भी वेवफॉर्म दिए जिसका वैल्यू है, ए का वैल्यू अगर आपको दिया कॉस, कॉस हम लोग क्या लेंगे, कॉस सपोज लेते हैं one thirty five, one thirty five plus theta, okay. और अगर आपको दूसरा एक देंगे वेवफॉर्म जो है minus sine eighty plus theta, okay. तो एक मैंने कॉस का लिया और एक साइन का लिया और वो भी निगेटिव का लिया। तो अगर आपको ये पता नहीं होगा तो आप क्या करोगे, आप साइन को पहले माइनस है वो एडजस्ट करोगे और उसके बाद कॉस या फिर साइन को किसी एक में कन्वर्ट करोगे और उसके बाद है वो एंगल है वो फाइंड आउट करोगे। लेकिन with the help of this trick आप एक स्टेप में ही इसका जो वैल्यू है वो डायरेक्टली फाइंड आउट करोगे, कोई भी कन्वर्जन करने की जरूरत नहीं है, कोई भी साइन चेंजेस करने की जरूरत नहीं है, ओके। क्लॉकवाइज हम लोगों का एंगल घूमता है, हम सभी लोगों को पता है। तो यहाँ पे क्या है, cos 135 degree plus theta, या फिर हम लोग ऐसे कह सकते हैं कि बेसिकली cos theta plus 135, okay. तो मतलब हम लोग क्या करेंगे, cos theta तो हमारे पास अभी प्रेजेंट है, उसमें 135 डिग्रीज और ऐड करेंगे, ऐड करेंगे प्लस है तो मतलब हम लोग एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घूमेंगे, करेक्ट। तो यहाँ से यहाँ तक तो 90 डिग्री होता है, हम लोगों को पता है, तो मतलब ये 90 डिग्री और हम लोगों को और एडिशन में टोटल 45 डिग्री है वो आगे बढ़ना पड़ेगा, ठीक है। तो ये हम लोगों को मिलेगा एंगल जो कोई भी ए रहेगा वो, यहाँ पे मैं ड्रॉ कर लेता हूँ, ये 45 डिग्रीज का एंगल है, अभी के लिए समझ लेना कि ये 45 डिग्रीज का है। यहाँ पे मैं लिख देता हूँ, मार्क करता हूँ ए।
और इसका 45 डिग्री है, ठीक है, यहाँ से इसका जो एंगल है वो है 45 डिग्री, करेक्ट, और इसके आगे है वो 90 डिग्री, तो मैं इतना 45 ही लिख लेता हूँ। उसके बाद है minus of sine eighty plus theta, यानी कि क्या हो जाएगा ये sine minus sine theta, basically हम लोग ऐसे कह सकते हैं कि माइनस साइन थीटा प्लस उसके साथ साथ है एट्टी डिग्रीज, यानी कि मैं ऐसे लिखता हूँ एक बार minus sine theta plus eighty degrees, यानी कि माइनस साइन थीटा और उसके साथ साथ एटी डिग्रीज एडिशन में। तो यहाँ पे माइनस साइन थीटा है और उसके साथ साथ थीटा में हम लोगों को 80 डिग्री है वो ऐड कर देना है। तो यहाँ से हम लोग 80 डिग्रीज है वो एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घूमेंगे, यानी कि यहाँ पे 90 डिग्री से कुछ पहले। ओके, तो यहाँ पे मैं मार्क कर देता हूँ अप्रोक्सीमेटली, यहाँ पे अपना एंगल मिलेगा ये, ये हो गया एंगल यहाँ पे बी, और इन दोनों के बीच में एंगल है कितना, ये हो गया टोटल 80 डिग्रीज, करेक्ट। तो यहाँ से यहाँ तक 80 डिग्री है और यहाँ से यहाँ तक 45 डिग्रीज है। तो इन दोनों के बीच में अगर एंगल पूछा यानी कि between the A and B, तो मैं फाइंड आउट कर सकता हूँ इन दोनों के बीच में कितना हो जाएगा angle between A and B, ये हो जाएगा directly 80 degree minus this 45 degree, यानी कि हो जाएगा टोटल 35 डिग्रीज। मिल गए आसानी से, कोई भी साइन से कॉस में कन्वर्ट करने की ज़रूरत नहीं है, साइन माइनस साइन को एडजस्ट करने की ज़रूरत नहीं है। तीन चार स्टेप का जो प्रोसेस है हम लोगों को डायरेक्टली एक स्टेप में मिल गया। सिर्फ cos theta minus sine theta, cos theta sine theta, यहाँ पे minus sine theta and minus cos theta. सिर्फ आपको अगर एंटी प्लस पूछा एंगल यानी कि प्लस हम लोग ऐड कर रहे हैं तो एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घूमेंगे। अगर कुछ थीटा माइनस अगर 45 डिग्रीज वगैरह दिया होगा फिर थीटा माइनस 30 डिग्रीज, तो हम लोग फिर क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घूमेंगे, करेक्ट। पॉजिटिव रहेगा तो एंटी क्लॉकवाइज, निगेटिव रहेगा तो क्लॉकवाइज डायरेक्शन में। तो इसी के हेल्प से साइन से कॉस में कोई भी अगर कन्वर्जन रहेगा तो हम लोग यूज कर सकते हैं। R M S value find out करने के लिए या फिर एवरेज वैल्यू फाइंड आउट करने के लिए डिफरेंट डिफरेंट साइन या कॉस के कंपोनेंट्स में हम लोगों को देते हैं, और टोटल वैल्यू फाइंड आउट करने के लिए हम लोगों को पूछा जाता है, करेक्ट। या फिर टोटल ओवरऑल पावर फैक्टर वगैरह कभी कभी पूछते हैं, तो उसके केस में यहाँ पे आपको ये जो ट्रिक है ये आपको बहुत हेल्पफुल हो जाएगी, ठीक है। आई होप आपको ये सारी चीज़ें वो समझ में आ गई होंगी। अगर आपको कुछ भी डाउट है इससे रिलेटेड तो आप हमें नीचे कमेंट्स में पूछ सकते हो। वीडियो अगर हेल्पफुल लगा हो, कुछ नया ट्रिक अगर आपने सीखने को मिला तो ज़रूर से वीडियो को लाइक कर देना और मैक्सिमम अपने दोस्तों के साथ ये वीडियो ज़रूर से शेयर कर देना। आगे अपकमिंग आने वाले वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर देना। हम लोग जॉब नोटिफिकेशन भी पोस्ट करते हैं। अगर आपने फर्स्ट पार्ट है वो नहीं देखा है तो ज़रूर से जाके देखना, मैंने ऊपर आई बटन पे प्रोवाइड कर दिया लिंक, वहाँ से आप चेकआउट कर सकते हो। और हम लोगों ने एमसीक्यू रिलेटेड या फिर टिप्स एंड ट्रिक्स से रिलेटेड एक डिफरेंट प्लेलिस्ट है वो क्रिएट कर दी है। अगर आपको वो देखना है ज़रूर से चेक कर, चेक करना, वहाँ पे आपको नए नए टिप्स एंड ट्रिक्स है वो आपको इजीली मिल जाएंगे। यहाँ पे ऊपर मैं प्रोवाइड कर दूंगा उसका जो प्लेलिस्ट है वो आप ज़रूर से एक बार देख लेना, ठीक है। तो मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में किसी और टॉपिक के साथ।